मेरे प्यारे साथियों नमस्कार। आज की वीडियो में राजस्थान जीके के पच्चीस बहुत ही इंपॉर्टेंट प्रश्न लेके और ये सभी प्रश्न एग्जाम की दृष्टि से मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आप लोग वीडियो को शुरू से अंत तक देखेगा। साथ ही रोजाना राजस्थान जीके के ऐसे वीडियो पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। आपको डेली राजस्थान जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन के वीडियो मिलते रहेंगे। पहला क्वेश्चन आपके सामने, राज्य सेवा में आने वाले विद्यार्थियों के लिए तंबाकू उत्पादन प्रयोग नहीं करने की वचनबद्धता अनिवार्य करने वाला देश का पहला राज्य। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, आने वाले जितने भी एग्जाम है उनकी दृष्टि से वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, आप लोग याद कर लीजिएगा, बहुत अच्छा प्रश्न है। तो राज्य सेवा में आने वाले विद्यार्थियों के लिए तंबाकू उत्पादन प्रयोग नहीं करने की वचनबद्धता अनिवार्य करने वाला देश का पहला राज्य जो कि राजस्थान है। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टू की बात करें, इलेक्ट्रोपैथी चिकित्सक पद्धति विधेयक दो हज़ार अठारह लाने वाला देश का पहला राज्य। ये भी बहुत अच्छा प्रश्न, आप लोग याद कीजिएगा। इलेक्ट्रोपैथी चिकित्सक पद्धति विधेयक दो हज़ार अठारह लाने वाला देश का पहला राज्य जो कि राजस्थान है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर थ्री की बात करते हैं, दो जुलाई दो हज़ार अठारह को तत्कालीन मुख्यमंत्री वसुंधरा राजे ने अन्नपूर्णा दूध योजना का राज्य स्तरीय शुभारंभ कहां से किया था? स्कूल का नाम भी आपसे पूछा जा सकता है, जगह आपसे पूछी जा सकती है। दो जुलाई दो हज़ार अठारह को मुख्यमंत्री, तत्कालीन मुख्यमंत्री जो वसुंधरा राजे थी उस टाइम अन्नपूर्णा दूध योजना का राज्य स्तरीय शुभारंभ कहाँ से किया, जो कि ये स्कूल थी राजकीय उच्च माध्यमिक विद्यालय दहमी कला जो कि जयपुर। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। ये कहाँ पे? जयपुर के अंदर है। क्वेश्चन नंबर फोर की बात करें, राजस्थान के किस जिले की अंतर्राज्यीय सीमा सर्वाधिक है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, एग्जाम में कई बार रिपीट भी हो चुका है कि राजस्थान के किस जिले की सबसे ज़्यादा अंतर्राज्यीय सीमा लगती है। जल्दी से आप लोग उत्तर बताइए और वीडियो के अंदर ईमानदारी से बताना कि पच्चीस में से आपके कितने सही हुए, इससे आपकी प्रैक्टिस ही हो जाएगी और आपको पता लग जाएगा कि आपकी तैयारी कैसी है। आप लोग हर एक क्वेश्चन का आंसर जरूर ट्राई कीजिएगा। तो सबसे ज़्यादा अंतर्राज्यीय सीमा लगती है वो है झालावाड़ की। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर फाइव की बात करें, राजस्थान में त्रिकुट पहाड़ी पर स्थित किला कौन सा है? राजस्थान के त्रिकुट पहाड़ी पे कौन सा किला है? जैसलमेर किला है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा, जो कि जैसलमेर किला है जो कि त्रिकुट पहाड़ी पे है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सिक्स की बात करें, राजस्थान राज्य में सर्वाधिक वर्षा किस महीने में होती है? राजस्थान के अंदर सबसे ज़्यादा बारिश जो कि किस महीने में होती है? जून, जुलाई, सितंबर, दिसंबर या अगस्त। जल्दी से आप लोग उत्तर बताइए। देखिए जुलाई और अगस्त आता है तब आप लोग कंफ्यूज हो जाते हैं, लेकिन फिर भी मैं आपको बता दूं कि अगर ऑप्शन में जुलाई दिया है तो आप सीधा सा टिक कर दीजिए ऑप्शन बी जुलाई, क्योंकि सर्वाधिक वर्षा जो कि जुलाई में होती है।
क्वेश्चन नंबर सेवन की बात करें, राजस्थान के किस क्षेत्र का दैनिक तापांतर सर्वाधिक रहता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, राजस्थान के कौन से भाग का दैनिक तापांतर सर्वाधिक रहता है? तो ये पश्चिमी क्षेत्र का है, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर एट की बात करें, राजस्थान के किस जिले में सूर्य की किरणों का तिरछापन सर्वाधिक रहता है? राजस्थान के कौन से जिले में सूर्य की या सूरज की जो किरणें वो उनका तिरछापन सबसे ज़्यादा रहता है? तो वह गंगानगर, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा, option D. Question number nine की बात करें, कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली नदी कौन सी है? निम्न में से कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली नदी कौन सी है? एग्जाम में कई बार रिपीट हो चुका है। तो कर्क रेखा को दो बार पार करने वाली नदी है माही नदी, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर टेन की बात करें, राजस्थान में चंबल नदी का प्रवेश सर्वप्रथम किस जिले में होता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जल्दी से आप लोग उत्तर बताइए कि राजस्थान के अंदर चंबल नदी का जो प्रवेश है वो किस जिले में होता है सबसे पहले? तो ये चित्तौड़गढ़ के अंदर है, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर ग्यारह की बात करें, निम्न में से अरावली पर्वतमाला का विस्तार सबसे कम राजस्थान के किस जिले में है? अरावली पर्वतमाला का जो विस्तार है सबसे कम राजस्थान के किस जिले के अंदर है? ये अजमेर के अंदर है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। अजमेर में अरावली पर्वतमाला का जो विस्तार है वो सबसे कम है। यहाँ पे इन चारों में से आपको उत्तर देना था। क्वेश्चन नंबर बारह की बात करें, राजस्थान में खारे पानी के सर्वाधिक झीलें किस जिले के अंदर है? राजस्थान में खारे पानी के सबसे ज़्यादा झीलें जो कि नागौर के अंदर है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेरह की बात करें, राजस्थान में अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा की लंबाई आपसे पूछी गई है कि राजस्थान की कितनी अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा है या फिर अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा की लंबाई बताइए, जो कि एक हज़ार सत्तर किलोमीटर है, ऑप्शन डी हमारा उत्तर रहेगा। इजी क्वेश्चन है। क्वेश्चन नंबर चौदह की बात करें, भारत पाकिस्तान के मध्य की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा का नाम आपको बताना है। भारत पाकिस्तान के मध्य की अंतर्राष्ट्रीय सीमा रेखा का नाम है जो कि रेड क्लिफ रेखा, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पंद्रह की बात करें, अरावली पर्वत राजस्थान राज्य के कितने प्रतिशत भूभाग पे विस्तृत है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। इस तरह के राजस्थान जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन पाना चाहते हैं चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना, डेली आपको क्लासेज मिलती रहेगी। अरावली पर्वत राजस्थान के कितने प्रतिशत भूभाग पे विस्तृत है, जो कि सही उत्तर है नौ प्रतिशत, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर सोलह की बात करें, जैसलमेर क्षेत्र में बालू के टीबों को स्थानीय भाषा में किस नाम से जाना जाता है? जैसलमेर क्षेत्र के अंदर बालू के टीबों को स्थानीय भाषा में, साधारण भाषा में किस नाम से जाना जाता है? भाकर कहा जाता है, ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा।
क्वेश्चन नंबर सत्रह की बात करें, राजस्थान में स्थित मरुस्थल को किस नाम से जाना जाता है? राजस्थान में मरुस्थल है उसे किस नाम से जाना जाता है? तो इसे थार का मरुस्थल कहा जाता है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। राजस्थान में जो मरुस्थल है उसे थार का मरुस्थल कहा जाता है। ऑप्शन बी उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर अट्ठारह की बात करें, विश्व में सबसे अधिक आबादी वाला मरुस्थल कौन सा है? विश्व में सबसे अधिक आबादी वाला मरुस्थल है थार का मरुस्थल। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर उन्नीस की बात करें, पंछीड़ा नामक लोकप्रिय गीत किस स्वतंत्रता सेनानी द्वारा रचित है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है, जल्दी से आप लोग उत्तर दीजिएगा कि पंछीड़ा नामक लोकप्रिय गीत है जो कि किस स्वतंत्रता सेनानी द्वारा रचित है? तो माणिक्यलाल वर्मा, ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। एग्जाम ये प्रश्न पूछा गया है। क्वेश्चन नंबर बीस की बात करें, राजस्थान राज्य में कपास की फसल के लिए कौन सी मिट्टी सबसे अधिक उपयुक्त या उपजाऊ मानी गई है? लाल मिट्टी, काली मिट्टी, लाल काली मिट्टी या कोप मिट्टी? जल्दी से आप लोग उत्तर दीजिएगा। कपास की फसल के लिए सबसे उपयुक्त मिट्टी है काली मिट्टी। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर इक्कीस की बात करें, जैसलमेर के स्वतंत्रता सेनानी एवं प्रजामंडल आंदोलनकर्ता जो कि सागरमल गोपा का जो देहांत या देहांत है जो किस प्रकार हुआ था, उन्होंने आत्महत्या किया, हृदयघात हुआ या फिर जेल में हत्या हुई है, इनमें से सभी। तो जल्दी से आप लोग उत्तर दीजिएगा कि सागरमल गोपा का जो देहांत है वो कैसे हुआ था। तो इन्हें जेल में इनकी हत्या हुई थी। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर बाईस की बात करें, राजस्थान में सर्वाधिक दीर्घकाल तक चलने वाला आंदोलन कौन सा है? राजस्थान में सबसे लंबे टाइम तक चलने वाला आंदोलन या सबसे दीर्घकालीन तक चलने वाला आंदोलन कौन सा है? तो बिजोलिया आंदोलन है। ऑप्शन बी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर तेईस की बात करें, राजस्थान में वायु द्वारा मिट्टी का अपरदन सबसे कम कहाँ होता है? राजस्थान के अंदर वायु द्वारा मिट्टी का अपरदन सबसे कम किस जिले के अंदर होता है? इनमें से तो भरतपुर के अंदर। ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर चौबीस की बात करें, राजस्थान में बेकार भूमि का क्षेत्र सर्वाधिक किस जिले में पाया जाता है? राजस्थान के अंदर बेकार भूमि का सबसे ज़्यादा क्षेत्र जो है किस जिले में पाया जाता है? तो जैसलमेर रहेगा। ऑप्शन सी हमारा उत्तर रहेगा। क्वेश्चन नंबर पच्चीस की बात करें, ग्रीष्म ऋतु में सर्वाधिक आंधियाँ राजस्थान के किस जिले में चलती है? गर्मियों के अंदर सबसे ज़्यादा आंधियाँ कौन से ज़िले में चलती है? तो गंगानगर के अंदर चलती है। ठीक है, ऑप्शन ए हमारा उत्तर रहेगा। अब बात करते हैं वीडियो के अंत में आप सभी से एक very very most important question पूछा जा रहा है, इसका आप लोग उत्तर जरूर दीजिएगा। अगर आपको उत्तर नहीं पता है तो भी आप लोग कोशिश कीजिएगा। राजस्थान में सर्वाधिक शुष्क जलवायु वाला जिला कौन सा है? और ये भी बताइएगा कि पच्चीस में से आपके कितने सही हुए, ईमानदारी से कमेंट कीजिएगा। अगर आपको वीडियो पसंद है तो लाइक भी कर देना, और वीडियो कैसा लगा आपको कोई राय सुझाव देना हो तो आप लोग कमेंट कर सकते हैं। डेली राजस्थान जीके के इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की वीडियो पाना चाहते हैं, क्लासेस पाना चाहते हैं, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लेना और पास में जो घंटी बनी है उसको जरूर दबा लेना। Thank you.